जय जिनेंद्र दोस्तों, Jain Pathshala आपका स्वागत करता है। यह मेरा video है कि जैन रक्षाबंधन क्यों मनाते हैं। रक्षाबंधन का पर्व कब प्रारंभ हुआ, इस संबंध में जैन साहित्य में प्रचलित कथा इस प्रकार है। महापद्म नामक चक्रवर्ती सम्राट थे। नमुची नामक उनका मंत्री था। नमुची ने कुछ ऐसा महत्वपूर्ण कार्य किया जिससे चक्रवर्ती सम्राट उस पर प्रसन्न हो गए। नमुची के अंतर्मानस में जैन श्रमणों के प्रति स्वाभाविक रूप से घृणा थी, क्योंकि जैन श्रमणों ने अकटाई तक तर्कों के द्वारा उसे वाद विवाद में पराजित कर दिया था। वह इसका बदला लेना चाहता था। सुनहरा अवसर देखकर नमुची मंत्री ने सात दिन के लिए राजा महापद्म से साम्राज्य का वर प्राप्त कर लिया। सत्ता के नरेश में उसने अन्याय अत्याचार करना प्रारंभ किया। उसने जैन साधुओं से कहा कि हमारे राज्य में रहने का कर जो दो और कर न देने पर प्राण दंड की घोषणा की और सातवें दिन तक छह खंड का विराट राज्य छोड़कर अन्यत्र जाने के लिए भी उनसे कहा। जब यह सूचना सुमेरु पर्वत पर ध्यानस्थ एक जंघाचारण मुनि के द्वारा विष्णु मुनि को मिली, जो वहाँ पर ध्यान मुद्रा में अवस्थित थे, वे शीघ्र ही अपने विद्याबल से वहाँ पर पहुँचे और नमुची मंत्री से कहा कि जैन साधु का जीवन सम्राट से भी बढ़कर है। चक्रवर्ती सम्राट भी उनके चरणों में झुकता है। साधु किसी भी शासन में गुलाम बनकर नहीं रहता, वह तो धर्म चक्रवर्ती तीर्थंकर के शासन में रहता है। तुम साधुओं को न सताओ, यही तुम्हारे लिए श्रेयस्कर है। पर दुराग्रह नमुची नहीं माना। तब विष्णु कुमार मुनि ने अपने लिए केवल तीन पैर रखने के लिए जगह मांगी। नमुची मंत्री ने कहा, तुम महापद्म चक्रवर्ती के भाई हो, इसलिए मैं तुम्हें तीन पैर रखने की जगह देता हूँ। विष्णु मुनि ने अपने शरीर को इतना विराट बना लिया कि दो पैर से ही महत्वपूर्ण मानव क्षेत्र को नाप लिया और जब तीसरा पैर रखने पैर को रखने के लिए भूमि मांगी तो नमुची मंत्री का मस्तिष्क चकरा गया। वह चरणों में गिर पड़ा। वह अपने अपराधों की क्षमा मांगने लगा। जैन साधु संघ की रक्षा करने के कारण उसी दिन से रक्षा पर्व विश्रुत हुआ। माना जाता है श्रावण शुक्ला पूर्णिमा के दिन यह घटना घटी, इसलिए रक्षाबंधन के रूप में यह पर्व मनाया जाने लगा।
रक्षाबंधन के पवित्र दिन पर नारी मात्र को बहन मानकर उसकी अस्मिता की, उसकी पवित्रता की रक्षा करने का एक दृढ़ संकल्प सभी भाइयों को करना चाहिए। पारिवारिक, सामाजिक और राष्ट्रीय जीवन में जो संघर्ष है, उन संघर्षों को समाप्त करने के लिए तथा सुख और शांति से राष्ट्र को आगे बढ़ाने के लिए हमें पर्व के अंतर हृदय को समझना होगा। जो पर्व की आत्मा है, धागा तो धागा ही रहता है, उस सामान्य धागे का कोई महत्व नहीं है। राखी के रूप में जब वह धागा बांधता है तो वह धागा नहीं रहता, अपितु स्नेह सूत्र बन जाता है। जिसने आपके हाथों में राखी बांधी है, उसके जीवन का दायित्व आप पर है। केवल सोना चांदी के टुकड़े देकर आप चाहें कि मैं उस उत्तरदायित्व से मुक्त हो जाऊं तो यह नहीं हो सकता। जो उच्च दायित्व आपने ग्रहण किया है उसे ईमानदारी के साथ निभाएंगे, तभी रक्षा सूत्र की सार्थकता है। यही है इस पर्व की आत्मा। धन्यवाद।